माद्या प्रदेश में घरेलू बिजली के दाम में बढ़ोतरी हुई हाला कि ये मामूली वृध्धी है और भोगताओं पर इसका बोज पेहत कमाएगा कहा जा रहा है कि चुनावी साल के वज़ा से ऐसा किया गया है देखियो पूरी रिपॉर्ट एमपी में बढ़े खरेलू बिजली के दाम चिनावी साल का कितना रहा ध्यान विजली दर को लेकर चल रही अटकल बासी खप्म हो चुकी है मद्यप्रदेश विद्युत नियामक आयुग ने नए टरिफ को मंजूरी दे दी है राहत की बात ये है कि इसमें मामूली बढ़ोत्री की गई विजली दर में 6 पैसे प्रती यूनिट की बढ़ोत्री हुई है 300 यूनिट खपत करने वालों को 38 रुपे ज्यादा देने होंगे 200 यूनिट खपत वालों को 25 रुपे ज्यादा देना होगा 100 यूनिट तक के इस्तमाल पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा सबसीडी की वज़े से वो भोगताओं को राहत मिलती रहेगी कृशी वभोगताओं को 10 पैसे प्रती यूनिट ज्यादा देने होंगे यानि एक तरह से कहें तो विजली दर बढ़ाने में सिर्फ आपचारिकता पूरी की गई है वो भोगताओं का खास खयाल रखा गया है डिखानी की होती है। जब से भारती ज़ंता पाटी की सरकार इस प्रुदेश में कभी भी आपने ये देखा हो कि बिजली कंपणी की सिफारिश को ना माना गया हो कभी इस आप ने देखा हो कि नियम अगा योग ने पपलिक के पक्ष में इक निर लिया हो कभी भी ये नहीं हुआ मैं लेकिन भारती जन्ता-पार्टी की सरकार का फोकस बिजली कम्पनी ओपर रहता है उनको लावानवित करने का रहता है कि लेखिए पिषुटिकंत। करोड का घाटा हुआ है अब उन घाटे कहीं भरबाई करने के लिए नियामा कायोग को उन्होंने तीन परस्यत की बढ़ुत्री करने का अगरेक किया था चुकि नियामा कायोग सतंत्र है उसमें सरकार कोई हत्यचेप नहीं होता लेकिन जनता की सविधाओं को ध्यान में रखते हुए नियामा कायोग ने उनकी बात को ना मानते हुए और मात्र 1.6% की इली की बढ़ुत्री की है तो यह एक बड़ी रहत उनकी तरफ से लोगों को म बड़ी है और आने वाले समय में उन्हों ने जो कुछ भी उसमें किया उसमें भी हम लोग अपनी तरफ से प्रयास करेंगे लेकिन यह आप भी जानते हैं कि नियामा कायोग सतंत्र है पर मुझे लगता है कि बड़े एक राहत उन्होंने मत्रेश की जनता को दी है आकड़े बताते हैं कि पिछले साल की तुलना में महंगाई में 9.3% का उच्छा लाया है लेकिन जो बिजली दर में बड़ोत्री की गई है वो सिर्फ 1.6-5% ही है इतना ही नहीं और द्यगिक श्रणी की बिजली दरों में कोई बड़ोत्री नहीं हुई है कहा जा रहा है कि सरकार पर 50 साल का दबाव साफ दिखा है क्योंकि अगर अभी ज्यादा बड़ोत्री होती तो उसका नुक्सान होता क्योंकि बड़ोत्री से किसान और मेडल क्लास के लोग ज्यादा प्रभावित होते हैं शायद इसलिए सरकार ने कोई रिस्क नहीं लिया कि देगे विद्युत का जहत्का जो लगा है वो तो लगना ही था क्योंकि सरकार्हें जो हैंब इस बात को समझ ही नहीं पा रहे ही कि उनको करना क्या है और सबसे बड़ा मध्यप्रदेश में दौरभाग गी है कि इस टेक्निकल चीज में विद्धुत जैसी टेक्निकल चीज के मालिक जो हैं सभी नौकरशा बनके बैठ गए हैं इस पर जो टेक्नोक्रेट होना चाहिए तो उनकी जगे ब्यूरोक्रेट साबी हो गए हैं और वो जो घाटे हो रहे हैं अब उस घाटे को पूरा करने के लिए जन्ता की उपर बोज आ गया है अब आपको ये भी बता देते हैं कि आखिर कितनी यूनिट के इस्तेमाल पर कितना भार आएगा 50 यूनिट पर अभी 289 रुपे देने होते हैं अब 284 रुपे देने होंगे यानि 5 रुपे का अंतर है इसी तरह 100 यूनिट के लिए 589 की जगे 593 रुपे देने होंगे इसमें 10 रुपे का अंतर है तो वहीं 150 यूनिट के लिए 848 की जगह 860 रुपे देने होंगे यानि 12 रुपे ज्यादा देने होंगे जबकि 200 यूनिट के लिए 1419 रुपे की जगह 1445 रुपे देने होंगे मतलब 26 रुपे देने होंगे इसी तरह 300 यूनिट तक 2223 की जगह 2268 रुपे देने होंगे परहल से लागूख हो जाएंगी। लगाम कैसे लगेगी।